गरीबी मिटाने के लिए अपनी ही संतान को साड़े साथ लाख रुप में बेचा कैसे बिविन बैंकों को बाबा बना करके बाबा राम देव बने 25,000 करोड के आसामी जिन SCST के नाम पर स्टाट अफ और स्टेंडिंग अफ योजना बनाई गई चैसाल बीत जाने के बाद भी SCST की भागेदारी इस योजना में मात्र 19% ही क्यों अगर आप देश की आजादी के बाद से लगातार 75 वर्ष से परेशान हैं खास करके इस देश के युवा तो खुस हो जाईए सरकार की तरफ से युवाओं के लिए एक खुसी की ख़वर निकल कर सामने आ रही है सरकार की तरफ से उन युवाओं के लिए खुसी की बात है जो बिविन सेनाओं में जाकर के देश की रच्चा करना चाहते हैं तो सातियो आज अब इनी महत्मूर्ण बेसियों पर बात करेंगे तो आप देखते रहिए जनित आवाज और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन दवा कर चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले हैं और इस वीडियो को अपने दोस्त नई नई खवरें निकल कर सामने आ रही हैं जो एकदम आपको चौका देंगी और जगजोर के रख देंगी जिया सातियो दिल्ली से एक ऐसी खवर निकल कर सामने आई है जिसमें कुदी के माता पिता ने गरीबी मिटाने के लिए साड़े साथ लाक रुपे में अपने ही ग पासकर अकवार में पहले मैं आपको सुना देता हूं बलजीत नगर निवासी, इकरत उर्फ गुड़ू, दुरगा एंकलब, कंचावला निवासी रेनू, अठाइस वर्स गाजियावाद यूपी निवासी, मौनी बेगम, गुल्म और एंकलम गाजियवाद निवासी, रेका 46 वर्स, सिद्दार तुयार गाजियवाद निवास आरोपी मेला, अपनी सयोगी रेनू, गुड़िया और मेगौनी के साथ बच्चे को लेकर नौइटा एक्स्टेंशन आईवी एफ क्लीनिक गई, जहां उनी ने बच्चा योगे सोनम और रेका के हवाले कर दिया, आईवी एफ क्लीनिक में रेका और सोनम कंसल्टेंट के त निसान देई पर अगवा बच्चे को परीदाबा धहर्याना से रिकवर कर लिया है, तो देखा साथ यो देश में किस प्रकार के बाहौल आ चुके हैं, हम सिर्फ और सिर्फ यूक्रेन और रूस के युद्ध को देखते हुए कुसोर हैं, स्री लंका में महंगाई कितनी चर ये था, लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर एक बाप अपने 5-6 दने के बच्चे को बेचने पर मजबूर क्यों हुआ, साथ यो आज की दूसरी बड़ी खवर यह है कि विजय माल्या और नीरमोदी को पचाड़ते हुए, रूची सोया कंपनी ने कॉपरेट जगत की लू अगिनवाड के अनुसार, अगिनवाड अखवार में क्या कुछ लिका है, ये भी मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ, बजय माल्या और नीरमोदी को पचाड़ते हुए, बाबा राम देव ने बैंकों को चूना लगाने का नया किर्तमान बना लिया है, अभी रूची स सोया 4,300 करोड रुपे जोटा रही है, वहीं दूसरी तरफ बैंकों को बाबा बनाकर राम देव 25,000 करोड के आसामी बन गए हैं, दिवालिया फरम रूची सोया पर बैंकों का 1,800 करोड रुपे से अधिक बकाया था, उसे बट्टे काते में डालते हुए बैंकों ने एक र पतंजली ने नया उधान प्रिस्तुत किया है, SVI के साथ साथ PNV, सेंटल बैंक और अन्ने ने भी करजा माप कर दिया है, दिसम्मर 2019 में पतंजली ने दिवालिया कंपनी रुची सोया को करीदा, पहले अड़ानी गुरुप भी दोड में था, जो बाद में पीचे हट गया अब पतंजली पवलिक इसू के जरिये 43 करोड जुटाना चाहती है, ताकि इस रासी का इस्तिमाल करज उताने में किया जा सके, आदे से अधिक लौन को माप करने के बाद, N.C.L.T. ने सस्ते में रुची सोया को पतंजली के हवाले कर दिया, बाबा ने N.C.L.T. को भी कमपनी को, हमारी बैंकों ने 12 करोड रुपे लौन दिया कि इस कमपनी को खरीद लिया जाए, और जिस कमपनी पर लौन था, उसे बट्टे में डाल दिया गया, यानिक एक तरह से माप कर दिया गया, अब उसे उस कमपनी को बैंकों के लिए भनने की जरूत नहीं है, तो सो जाने के पास दसे यार का लौन हो, तो ये बैंक बाले उनके घर पर दम देते हैं, और तमाम तरह की उन पर कारवाई की जाती है, लेकिन इतनी बड़ी-बड़ी कमपनीयों पर कोई कारवाई नहीं की जाती है, एक देश के आम जनता के पैसों को ऐसे ही लूटा जा रहा है साथी आपको याद होगा, 15 अगस्त 2016 से प्रदानमंत्री मौधी ने एक नई योजना लागू कीती, युवाओं को रोजगार के लिए खास करके, S.E.S.T. युवाओं के लिए, आपको याद होगा, 15 अगस्त 2016 को प्रदानमंत्री नरेंद मौधी जी ने इस योजना को ला से दोयार 15 में आजादी के दिन लाल के लिए से इस योजना की गोशना की थी, गोशना के 9 महीने बाद इसे लागू कर दिया गया, इस योजना के सार तत्व की चर्चा करते हुए नरेंदर मौधी ने कहा था, Start of India और Stand of India बारत का भविश्च बनेंगे, इस साल हम डाक्टर बावा साव अंबेड कर जी की 125 भी सालगर मना रहे हैं, देश में बैंकों के सवालाग ब्रांच हैं, इस योजना के तवत हर ब्रांच को ये प्रण करना है कि भी हर साल आदवासी या दलित को अपना काम सुरू करने के लिए लोन देंगे, इस से हर साल सवालाग दलित आद दमीयों के लिए भी ऐसी योजना बना सकते हैं, साथी आपको बता दूँ, ये जो खबर बता रहा हूं, ये कोई मेरी मन गरंत कानी नहीं है, दप्रिंट पे लिखा है बरिष्ट का दली मंडल जी ने, और आगे क्या लिखा इस योजना के वारे में दली मंडल जी ने, वह इसे दूसरी ही तस्वीर सामने आती है, केंदरी वितमंत्री निर्मला सीता रमड ने जो आगडा सेर किया है, उसके मताविक स्टेंड अप इंडिया के 81 प्रत्सत लावारती महला हैं, जी आ सातियो, 81 प्रत्सत महला हैं, और इन महला में SCST की होंगी या नहीं होंगी, इस पर भी मैं आगे बात करूँगा, यानि सिर्फ 19 प्रत्सत लावारती ही SCST हैं, बितमंत्राले के मताविक इस योजना में कुल 30,160 करोड रुपे के लौन दिये हैं, इन मैंसे SC को सिर्फ 396 करोड रुपे और ST को तो उससे भी कम 133 करोड रुपे के ही लौन दिये गए हैं, म आती हो, मैं ये बात क्यों कह राता, कि इसमें SCST की भागेदारी कितनी होगी, क्योंकि आप इस बात का ही अंदाज लगा लीजिए, कि जब पुरसों की संक्या पूरी योजना में मात्र 19 प्रत्सत है, SCST के पुरसों की, तो SCST की महलां को इसके बारे में कितनी जानकारी ये आपके सामने है, इसके अलावा एक और महत्मूर्ण खवर, जो आज की सबसे बड़ी खवर मान सकते हैं, जो योवा सेना में जाने का ख्वाव देख रहे थे, जो सोचते हैं, सपने बनाए रखे हैं, उनके लिए सरकार के अनुसार सुनेरा मौका है, क्योंकि सरकार गो योवाओं को विविन सेनाओं में भरती करने के लिए एक नई योजना बनाई है, जिससे अवो जो देश वर के योवाओं हैं, उनका कुसी का ठिकाना नहीं रहा, वो नई योजना क्या है, चलो ये भी मैं आपको पूरा जैसे का तैसा पढ़के सुना देता हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं को जो पैक्ट में आपको बताओं, वो मेरे मन से कुछ गलत हो जाएं, इसलिए जो ख़वर है, मैं वही बता रहा हूं, साथियो आपको बता दें, यह खवर देने को वासकर अकवार में च्छापी गई है, क्या लिखा है इस खवर में, मैं आपको बत सेना में सम्मिदा, तीन साल के लिए युवाओं की भरती होगी, जी हां साथियो, सेना में भरती होने की ख्वाइस रखने वाले युवाओं के लिए अच्छी कबर है, सरकार अगनिपत भरती प्रवे सिजनल लागू करने जा रही है, इसके तरद तीनों सेना में के लिए सुनरा मौका इसलिए है, क्योंकि रच्छा बनों के पास यह बेकलब भी रहेगा, कि वे कुछ अगनवीरों को सेवा में सामिल कर सकते हैं, यह अगनवीर बाद में कॉर्पोरेट में भी नौकरी कर सकेंगे, सक्त ट्रेनिंग के बाद कस्मी रवा पूरोत्र में त अब देश की सेना में भी सम्मिदा पर नियुकती होगी, जो होनार होंगे, जो अपने तीन साल के कारेकाल में अच्छा रेल्ट देंगे, उन्हें पर्मानेंट भी किया जा सकेगा, सातियों कहीं ऐसा तो नहीं है, कि जो सेना में अभी खुली प्रतयोकता के माद्यम से यह गरीब परवार के युवा भी सेना में आसानी से जा सकते थे, यह सरकार, जनवरोधी सरकार कोई सडेंतर तो नहीं कर रही है कि जो सेना में तीन साल पर सम्मिदा रखेंगे, फिर उनका नयम और सरनयम देखकर उनी में से पर्मानेंट किया जाएगा, जिस प्रकार से पिछ विटर पर पोस्ट करते हुए बरिष्ट पत्र का दिली बंडल लिखते हैं कि मैंने पहले ही काता कि ठाकरों को गरवता के बांकी जगों पर वे कहीं उच्च पदों पर नहीं है, लेकिन सेना में अच्ची संक्या है, मैंने काता कि पूरी दुनिया में फौज की संक्या टेक्नलोजी है, अजारों मील दूर बैटकर ड्रॉन से हमला हो रहे हैं, भारी बाला आप किसी काम का नहीं रहा, तो साती हो यह थी आज की दिनवर की मैत्पूर कवरें किस तरह से एक पिता ने अपने पांच-छे दिन के बच्चों को केवल गरीवी मिटाने के नाम पर ए Stand of India जो के SCHTOBC के नाम पर बनाई गई, उनी के युवाओं को इसमें मात्र 19% ही भागीदारी मिली, और ये खवर तो मैंने अभी बताई है कि सेना में किस तरह से अब सम्मिदा सिस्टम लागू कर दिया गया है, ये देश के युवाओं के साथ एक तरह से खिलवाड है, क्य या कुछ खास युगता, या कुछ पूरोजों की युगता देखकर सरकार की इन सेनाव में भरती करने की आसंका है, तो साथ ही ओ, आप इन सभी ख़बरों पर क्या सोचते हैं, क्या राय रखते हैं, अपना सुजाब कमेंट में जरूर दें, अगर मेरे से आपको कोई सवा हैं, तो वो सबाल भी मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से सेर करना ना भूलें, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो रेड़ बटन दबा कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, नमस्तकार.